इस वीडियो में हम स्लिज डिजाइन बनाएंगे, हाफ स्लिव कट कर ली है, साथ में पाइपिंग ली है, राइट साइड हम पाइपिंग को अटेच करेंगे पाइपिंग हमारी उपर वाली साइड है सीधी पटी कट की है इसको हम मोड लेंगे सेंटर में हम सिलाई लगा कर V-shape बनाएंगे एक्स्टा फैबरी को कट करेंगे यहाँ पे हमें सीधा छोटा सा कट बनाना है पटी को सीधा करेंगे स्लीव के साथ हमें पटी को अटेच करना है V-shape हमारी बेवकुल सेंटर में आएगी रोंग साइड सबसे पहले हमें पटी को अटेच करना है पाइपिंग के उपर जो हमने सिलाई लगाई थी उसी के उपर हमें सिलाई लगानी है उसके बाद पटी को राइट साइड टर्न करेंगे और पाइपिंग के साथ मिलाते हुए किनारी पर हमें इसके सिलाई लगानी है और जो हमने वी शेप बनाई है उसके साथ फैबरिक बटन अटेच करेंगे और हमारे डिजैन बनके रेडी हो जाएगा